ओमा ज्ञान ति मिरंधश्या ज्ञान जन शलाकया चक्षरम लिताम देना तस्मै श्री गुरुवे नमहां मुखं करु तिवाचालं पंगं लंगयते गिरिं यत्किरिपातम हम बंदे श्री गुरुम दिनतारिनां बंदेहं श्री गुरु श्री जुता पद कमलं श्री गुरुम बैष्ण बंच श्री रूपं साग जातं सागनार गुनातं वितं कंसजेवं सागवेतं सावधूतं परिजनासेतं स्री कृष्ण जैतन देवं स्री राध कृष्ण पादं सागना ललिता स्री विशाखान वितं स्चाम स्री चैतन्य मनो विस्तं स्तापितं मेन पूतले सायम्रुबगदामायं ददातिस पदंधिकं नमा ओम विश्ण पादाय कृष्ण प्रिष्ठाय भूतले स्री मते भक्ति वेदाम्त स्वामी तिनामिन नमस्ते सर्षति देवे गौरवानी प्रचारिने निर्विशेष सुन्यवाधि पाश्चात्य दिसतारिने नमा ओम विश्ण पादाय कृष्ण प्रिष्ठाय भूतले स्री मते भक्ति सिध्धांत सरसति दिनामिने स्री भार्षन वर्षवान विदेवे दैताय कृपावदये कृष्ण संबंध विज्ञानं दाइने प्रभवे नमा माधुर्य जल प्रेमाध्य स्री रूपानूग भक्तिदा स्री गौर करुण सक्ति विग्रहाय नमस्तुते नमस्ते गौरवानी स्री मूर्थय दिनतारिने रूपानूग विरुधाप सिधान्त द्वन्त हर्णे नमगौर किशोराय शक्षत वैराग्य मूर्थये विप्रलंभर संबुधे पदंभुजय ते नमहां नमभक्ति विनदाय सचिदानन्द नामिने गौर सक्ति सरूपाय रूपानूग वरायते गौर विर्भाव भूमेस्तम निर्देस्त सजनाप्रिया वैष्ण वस्र्वभोमा स्री जगनाथायते नमहां वांचा कल्ब दरुवेष क्रिपसिंधु वैवचा पतितानंबावनेभ्यो वैष्णनेभ्यो नमो नमहां नमो महा बदन्याय क्रिष्ण प्रेम प्रदायते प्रिष्णाय क्रिष्ण चैतन्या नामने गौरतिसे नमहां पंचत अत्मात्मकं क्रिष्ण भक्त रूप शरूपकं भक्त वतार भक्त अख्यं नमामी भक्त सक्तिकं हे क्रिष्ण करुणा सिंधु दीन बंधु जगत्पते गोपेश गोपेका कांत राधा कांत नमस्तुते जयताम्सुरत पंगोर मममंधार मतेर्गते मत्सर्वस्य पदंभोजव राधा मदनमोहनाव दिभ्या व्रिंद्यारन्य कल्पतरुमदा स्रिमद्रत्नागारसिम्हासनस्तो स्रीमाद्रदसिलगोविन्ददेवो प्रिष्टालि वेशे भ्यमानं स्मरामि स्रीमान्रसरसारम्हे बंसिवत ततस्तितां कर्षन वेनुर्षने गोपे गोपीनातस्रियस्तुनहां तप्चकांजन गोरांगी राधे ब्रिंदवनेश्वरे भ्रिषा भानुशुते देवे प्रणमामि हरी प्रिये जय श्री क्रिष्ण चैतन्य प्रभु नित्यनन्द श्री आद्वेत गदाधर स्रिवसादी गोप्र भक्त ब्रिंद हरे क्रिष्ण हरे क्रिष्ण क्रिष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिष्ण हरे क्रिष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे बोलिये श्रिबाल कृष्ण लाल की जये श्रिर्मत भागवत महापुरान की जये जगत गुरु शिल परभुपाद की जये शिल गुरुदे माराज की जये श्री राधा राम चंद्र भगवान की जये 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 श्री राधे श्याँ द्वारी का धीश की जये प्रम्मंगल में पराध्पर अखिलेश्वर अकारण करुणा बरुणालय भक्त वान्च कल्पतरु तरुंद्र की पिताम्बर धारी श्री बाल कृष्ण लाल की बांगमय परतिमूर्ती सिर्मत भागवत महापुराद जये जये श्री राधा रामन जये जया नवलकिशोर्ण जये गोपी चित चोर प्रभु जये जये माखन चोर्ण श्री राधे कोपाल भजमन स्री राधे जये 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 स्टी के लादे गुप्मा वज के लोगोगल के स्여चे के लादे। र्फ्री श्रीदाय जयन्ययर्टão र्फ्री श्रीला जयन्ययर्टू नियर् जयन्यर्टா कुष्रीदाथर्टी श्रीर Bowlर्टão आजे माद सीरा जे मि शीना थे कुपा आजे भन्या माद सीरा जे कुपा ै नहीं जे आज जे कुपा क्झे उक्त करें इंप करें और आ करें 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 श्मोपान, वियादी ओ्ष्मारी, श्मोपान, वियादी पोपान, वियादी पोपान बज्ग माल्यों बीर्ण हर्ण धिर्ण शुलब भुपॉ प्रिया प्रिया दिया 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 दिय आते हैं कर दो अ effectiveness आत आतर आतर ढां बरी मुद्धं श्यु औरत आतर आतर आतम कर दो आतर आतर आतन जातर आत्ट है कर दो हुआ, ते नंगनायों आतरी निकोल फिलmesi. हुआता हुआ, संत्पारी काक्षी, टफंग हुआ, वढ़िय सहुआ, म packetरों तीया, कर दो एंगनायों, पनायों क्लामयों, ुऽर्थाव तत्यों आतरिक्तस्थित MOS स्वाद आतरिक्तस्थित्था, ले घरादी। हम दाना दिजार आते, दी अखड़ना दिजे话 लुभका, जी आते कोपा। पो पात्यों यूपक्त बजमान क्वेरादे, बजमान क्वेरादे, बजमान क्वेरादे. प्यारे प्रभु प्रेमियू, गोविंदकी महाति किर्पा, मेरे परम आराध्य, ठाकुर श्री राधार माधवहरी जी, गोर्निताय, श्रीनाजी गोपाल की अनुकमपा, और गोव प्रामन, संत सेवी, बैदिक बांगमाय का सर्वच्च, सत्ग्रंथ, शिर्मत भागवत जिसका सप्तहा, सप्त दिवस ये भक्ति अनुष्ठान जिसे हम भागवत सप्तहा ग्यान यग्य के रूप में जानते हैं, का सुभारम करते हैं. पुर्य थे किस परकार से रगुगणों, राजा रगुगण और जड़ भारत जी का संबाध हुआ, और अंतता राजा रगुगण जड़ भारत के चरणों में गिर गए, और उनका अस्तित्व पैचान लिया, और याचना करते हैं, याचना करते हैं, कि आत्म ग्यान कैसे हो, तो इस परकार से जब हर तरीका से तर्क बितर्क किया, हर तरीका से प्रश्ण किया, तो ऐसा मालूम पढ़ गया, कि ये सालारण बेखती नहीं है, जड़ भारत जी, तो उनके चरणों में पढ़ जाते हैं, और माफी मागने के बाद आत्मा ग्यान के लिए, आत्मा बोत कैसे हो, इसके लिए शिक्षा मांगते हैं, तो जब इस परकार से आत्मा बोत की विशाय में बोलते हैं, क्या उपाय हैं, उसका उपाय पूछते हैं, तो भारत महारा जड़ भारत जी, क्याते हैं, कि देखिए, बिना महत पादर जोब इसे गम, वो क्याते थे कि महा पूछतों की चरणों की दूले, जब तक माथे से नहीं लगा होए, उनकी सन्नित में बेटकर आत्मा चिंदन के बारे में नहीं जानोगे, आत्मबोद होगा कैसे, तो इस परकास से दूसरा किसी का कथा नहीं बताते हैं, अपने ही जीवन का उधारण देते हैं, अपने ही जीवन का कथा, पूर्वजनम का कथा बताते हैं, और उनको समझाने का चेस्टा करते हैं कि संत पुरूशों की सन्निधि में बेटना, सत संग करना कितना महत्त पूर्णा है। तो जाने का चेस्टा करता है, प्रेंग मार पर जाने के लिए प्रेतना करता है, तो बहुत सारे अप्सिटिकल्स आ जाते हैं, बहुत सारे अप्सिटिकल्स होते हैं, दुविदाय आते हैं, ऐसा कहा गया है, और हम लोग अपने प्राक्टिकल्स अपने ही जीवन में भी आं आप बोलेंगे मुदेर जाएंगे सल्त्सांग के लिए Here that is ज़िए कि ऐसे सथ आपांड मेंट एस oldu किई के लिए आपोंड मेंट ज़िए क्यों गलेंगे कि अज हमारा क्रिकेट में आचे प्युक्रिणे यह व्लेंगे कि फुट्वल खलना जाने का प्लान किया है भाई या बलेंगे मंदिर चलो और बीबी बलेंगे कि नहीं आज नहीं जा सकेंगे बलेंगे क्यों बलेंगे कि आज सहीली के गार में पाटी है तो अनेक परकार के भाना बन सकते हैं अनेक परकार के obstacles आते हैं भगवत भक्ति मार्ग में और ये किसी बार से नहीं आता है प्रेम के मार्ग पर जो जाने वाले को जाना चाहता है सरवाधिक विरोधी उसके उनके सबसे निकट वाले लोग होते हैं और इस परकार से जिसने भी हम लोग देखते हैं इतियास में जिसने भी इस प्रेम के मार्ग पर चुना है उनके निकर्तम संबंदी जो उनके निकर्तम संबंदी हैं उनके हुए हैं वोई लोग ही इसके बादक बनते हैं जैसा उदारण देखते हैं सास्त्रों का उदारण परलाद वक्त परलाद जो आप लोग ने सुनी ये वक्त परलाद के विशाय में परलाद ने ये मार्ग चुना खास पिता जो थे उनके उनों ने विरोद किया द्रुव द्रो माराज ने ये मार्ग चुना तो दिमाता ने विरोद किया भिविशन माराज ने ये मार्ग चुना तो अपना खास भाय ने विरोद किया मीरा ने भी ये मार चुना खास अपने पती और जेख ने बिरोद किया टुगाराम ने भी ये मार चुना खास पत्नी ने बिरोद किया कितने उधारण दे लेकिन बीज फलता है सदा मिट्टी में मिल जाने के बाद पन्तिये वीज फलता है सदा मित्ती में मिल जाने के बाद देखिए जीवन के प्रस्तितियों में जीवन के प्रस्तितियों के प्रती सौजक तो रहना है प्रस्तित नहीं होना है साब्दानी होना चाहिए चिंता नहीं करना चाहिए क्योंकि उन प्रस्तितियों के जो जनम दाता है उन प्रस्तितियों के जनम दाता है हम समस्या परकट करने ओले प्रुपाज जी बोलते थे कि इसकोन जो है दुनिया का हर समस्या को समधान करने वाला है है हम लोग इसकोन अंतराष्टे स्रीकृष्ण भावरे मिर्टर संग जो अरे किष्णा अरे राम मंदिर के नाम से जाने जाता है वो संस्ता है ऐसा संस्ता है जो हर प्रश्णों के उत्ता दे सकता है हर समस्या के स समयदान कर सकता है और created problem is no solution जो create किया है और उसके कोई solution नहीं होता है उसका सरफ समयदान नहीं हो सकता जान को घूंख से क्रिएट किया उसी तरिक्ले के सुक्राइव करना इसलिए हर परष्ठितियों को जन्म देते हैं उस जन्म देने वाले आमलोग जरमदाता उनके निर्माता है उनके चाकर नहीं है और जिस प्रस्तिति का निर्मान हमने किया है पड़ोशे नहीं भोगेगा हमको ही भोगना पड़ेगा तो शरीरिक प्रस्तितियों के पर्तिक सचक्ता रखते हुए आत्मा चिंदन करो मैं नित्य मुक्त सुद्ध साश्वत आत्मा हुँ ऐसा सोच करो जर्ड वाराजी ने भवाट अभी का बड़न किया भव माने संसार अटवी माने जंगल अब जब एक बार आत्मबोद हो जाएं तो ये भटकाप खत्म हो जाता है बस ये ही ससंगी आत्मबोद का जो मूल कारण हो सकता है और रगुगाण जब तक भवाराजी केर दें कि रगुगाण को की रगुगाण जब तक तुम्हारे मन में ये भाब जमा है कि पाल की धुने वाले छोटे होते हैं और मैं कहीं बड़ा हूँ या स्रेष्ट हूँ जब तक ऐसी विचार आती है तब तक तुम्हें आत्मबोद नहीं हो सकता और कहते हैं कि इस भाबना को मान से परिवर्थित करना होगा क्योंकि क्योंकि इसमा तो सब एक होते हैं इतना का करके अपना कमंडल उठाया और जड वारत जी चल दिए राजा देखते रहा गे फिर पाल की दोने वाला जो पाल की दोने वाले थे वो लोक ने का पाल की दोने वाला ने का ये माराज जे पाल की तायारे बैठिये तो रगुगान बोले क्या बैठू हूँ जो तुम हो तो मैं हूँ जो मैं हूँ तो तुम हो फिर अब किस कंदे पर अब फिर किसी कंदे पर बैठ कर चलने का मेरा अधिकार क्या है ऐसा बैराग्य मन में हो गया वो जड़ भारत जैसे महान मनिशियों की जब पादुरभाब की बज़ा से मेरा जो राष्टर का नाम भी भारत बार से हो गया तो वैश्य तो हमारे प्रिथिवी में साथ दूइब है कितने दूइब हैं साथ दूइब हैं प्रिथिवी में साथ दूइब हैं एक तो है जम्बू दूइब दूश्रा है प्लक्ष दूइब तिस्रा है सालम अली दूइब और चार नम्मर में है कुशद दूइब पांचवा है कौन्च दूइब छे हैं शाक दूइब और साथ है या सात्वा है पुश्कर दूइब आदी ये साथ दूइब हैं इन साथ दूइब में एक जम्बू दूइब जो सबसे पहला आता है आपने देखा होगा पंडित जी लोग जब पुजा कराते ना विप्रगाण तो संकल्प बोलते हैं तो वो लोग क्या बोलते हैं जम्बू दूइब भारत वर्षे है ना तो इस तरीका से संकल्प बगरा आते हैं तो आपको इस पष्ट करा दूँ कि ये दूइब आजकल के क्या बलते हैं इस देखने फूइब आपको बता देता है क्लियर कर देता है जो पहला नमबर का जो था जम्बू दूइब ये एस सीय में पड़ता है यह युरोप अफ्रीका है ये शाल्ट वाटर है जम्बू दूइब साल्ट वाटर से बना हुआ है त्यक्यक्य और दूसरा नम्मर का जो है प्लक्सदूइब ये इन्डोनेसिया, चाइना इस तरफ पढ़ा हुआ है प्लक्सदूइब तो ये शुगर क्यान का जूस से बना हुआ सागार है और उसके बाद तीसरा नम्मर में जो आता है सलमली जो सलमली है इंडोनेसिया में पढ़ता है तो फ्लक्सदूइब ये इन्डो चाइना में पढ़ता है इंडो चाइना में पढ़ता है प्लक्सदूइब ये दूसरा नम्मर का और तीसरा नम्मर में पढ़ता है इंडोनेसिया में फिलिपिन्स पपवा निगुनिया तो ये वाइन का सागर है ये वाइन का दूइब है और जो कुशा दुई पर ये कुशा दुई पर आपको अस्ट्रलिया के तरफ पड़ेगा अस्ट्रलिया न्यूजिलेंड तो ये घी का दुई पर इधर और कौन्च दुई जो पांचवा नम्मर में है ये अंतर चीज काड का बना हुआ है कि और फिर जो छे नम्मर में साक दुई पहरेये साथ आफ्रिका में बढ़ता है भिल्क ॐस साथ अफ्रिका में और पुशकर दूइब जो साथ नम्मर है यह नोर्थ अमेरिका में शिर्ट जल से पड़ा हुआ तो अमेरिका में पुशकर दूइब बोलने का नहीं है यह थी कोई जम्बू दूइपे बोल रहे हैं तो फिर ठीक नहीं है क्योंकि नोर्थ अमेरिका में जो है वो लोग पुशकर दूइपे बोलना पड़ेगा और साथ अमेरिका जैसे कैनाडा हो गिया यह साथ अमेरिका हो गिया और उनके आसपास के बगले के जो कंट्री है उनके साथ दूइपे तो इस परकार से जम्बू दूइप में भी नौ परकार के बर्षा होते हैं यानि कि वर्ष होते हैं जम्बू दूइप में नौ परकार के वर्ष होते हैं और उन नौ बर्षों में एक भारत बर्ष बताएं, ठीक है, तत्रा पिभरत एवं बर्षम कर्म छेत्रम, इन नौ बर्ष में भारत बर्ष ही सबसे स्रेश्ट हैं, क्योंकि एक कर्मा भूमी है, यह जैसे कर्मा अपन करते हैं, वह इसे भगना पड़ता है, इसलिए भारत वही ही स्रेश्ट हैं, अच्छा करेंगे तो अच्छा मिलेगा, बुरा करेंगे तो बुरा मिलेगा, बुरा करेंगे तो नरक मिलेगा, राजा बोले क्यों जी नरक क्या होता है, यह नरक क्या होता है, तो फिर नरक की विशाय में बताते हैं, नरका भगवान कीम देश विशेशा, पुछते हैं, नरका भगवान कीम देश विशेशा, यह नरक का, जो नरक है, किसी देश का नाम है की, किसी प्रांध का नाम है कि नगर का नाम है ये क्या है क्या चीज़ है तो शुकदेव जी महारास कहते हैं कि देखिए हमारे भूमी से धक्षिन दिशा में गैरा हज्जार गैरा हज्जार निनाननाप्य हज्जार योजना उचाई पर 28 परकार के नारकें शुतर जी कहते हैं कि हमारी भूमी से दक्षन दिशा में 99,000 योजन की उचाई पर 28 प्रकार के न रखे एक बात बताओ यहां से कोई बैड़ता है गद्धी पर कुर्ची पर बैड़ते हैं तो सम्मेधन बनाता है सम्मेधान का निर्मान करता है और उसमें बड़ी बड़ी धरायें लगाता है यह कार्मा करने से यह दंड़ मिलेगा ऐसा करने से यह पुरेशकार मिलेगा एक साधारन क्या बलते हैं हाड मास का पुतला जो अड़ी और मास से बना हुआ जो पुतला है गद्धी पर बैठने के बैठ करके सम्मेदान को बनाता है तो जिस परमात्मा ने सारे दुनिया को बनाया क्या उसका कोई सम्मेदान नहीं है क्या बताए जो हड़ी और मास से बना हुआ जो पुतला है यदि वो पुर्ची बेठने पर अपना सम्मेदान बनाता है अपना कानून बनाता है अपना नियम बनात पॉर्ण दनिया को जीशुछे किया कि उसका शम्मयदान नहीं है। दुनिया को चलाने वाले का भी तो कोई सम्मयदान है और वही सम्मयदान उसी सम्मेधान में नरख और स्वर को देवात है। दुनिया को बनाने वाले का जो सम्मेदान है, उनका सम्मेदान में नरक और स्वर्ग दोनों आते हैं हम लोग जब इस दुनिया में आते हैं ना तब उपर एक कम्पूटर होता है और उस कम्पूटर में हमारा फोटो रहता है जैसे हवाई जाज एरप्लेन पर उपर उणते हैं ना एरप्लेन उपर उणता रहता है लेकिन रियाडर में दिखाई देता है कि किदर जा रहा है, कौन सी दिशा जा रहा है, का उण रहा है तो उसी परकार से यहां कभी भी हम लोग पाप कर्म करें तो उदर कम्पुटर में नोट हो जाता है इतने बज कर इतने मिनेट में इस ब्यक्ति ने पाप कर्म किया और अबस्यम एव भक्तव्यम कितम कर्म सुभा सुभाम उसका फल हमें भोगना पड़ेगा और यह जो 28 नारक है ना तो यह क्या है यह 28 जो नारक का बड़ा नाम ने किया है वो 28 नारक है क्या है कौन कौन से है क्या क्या है तो बोले पहले नम्मर में जो है तामिस्र नरक दूसरा नम्मर में आता है अंद तामिस्र नरक तिस्र नम्मर में आता है रोवरब नरक चार नम्मर में आता है मा रोवरब नरक पाच्वा में आता है कुम्भी पाक नरक छे नम्मर में आता है काल शुत्र नरक साथ नम्मर में आता है अशिपत्रवान नरक और आठ में आता है शुकर मुख नरक और नौ नम्मर में आता है अंद कूप नरक दस नम्मर में आता है क्रिवी भोजन नरक ग्यारवा में आता है संदम नरक और बारोवे में आता है सप्ता सूर्भी नरक तेरा में आता है बजर कंटाक नरक शलम अली चवद नम्मर में आता है बैतरणी पंदरा में पुयोद शोला में प्रान रोध सत्रव में विशसान अठार में लाला भक्षर उन्नाईस में सारा में यादन सारा में यादन ये उन्नाईस नम्मर में बीस में अभीची 21 में आयपान 22 में शरकर्दन 23 में रक्षोगान ये रक्षोगान भोजन और 24 में शूल प्रोथ 25 में डंडशूक 26 में अवत्त निरोधम और 27 में परियावर्तम और 28 में सुची मुख ये नरक के नाम है द्यान से सुनना हम लोग 28 नरक में से हम लोग 2-4 नरक के ही नाम सुने होंगे सबका तो सुने भी नहीं होंगे तो द्यान से सुनना जो ब्यक्ति पैसा ले करके जूटी गवाई देता है और साब बच जाता है तो ऐसे ब्यक्ति वहाँ पर जाते हैं ऐसे ब्यक्ति को वहाँ पर लेके जाते हैं वो है उनका नाम है तामिस्र नाम वो तामिस्र नाम के नरक में जाते हैं ऐसे लोग जो घुश खा के काम करते हैं और यह मराज के दूद पूरेर कंबर पे ऐसा बोले ऐसा किया गलत काम जो ब्यक्ति यहाँ पराइस्त्री और पराइधान हरनी की चेस्टा करता है वो ब्यक्ति अंद तामिस्र नरक अंद तामिस्र नाम के नरक में जाता है तो प्राइस्त्री संगा और दूसरों का धन जो चोरी करता है जो भारन करता है तो ऐसा ब्यक्ति को अंद तामिस्र नरक में जाना पड़ता है जुठा गवाई देने वाला जैसे वो कि लोग हो गया विश्यस करके अगर वो लोग नियम से अगर अपना काम ने करते है अगर पैसा ले करके ये दो नमर की धन्दा करते है तो ये लोग तामिस्र नरक में जाना जाना के थाब कर लोग पैशा लेकर के काम कराते है। तो नमर की काम करते हैं। यह ब्लक मनी कमाते हैं। ऐसे लोग ऐसे ब्यक्ति लोग तामिश्र नरक में जाते हैं ऐसा लिखाए और जो ब्यक्ति जो ब्यक्ति यहां पर दुसरों से घिना करते हैं ना तुम छोटे हो मैं बड़ा हूँ तुम बुद्धी हीन हो हम बुद्धी मानी हैं तुम सक्ति हीन हो हम सक्ति शाली हैं हम कुर्ची में बैठे हैं हम प्रेसिडंट हैं तुम्हारा कोई पॉजिशन नहीं है हमारे पास इतने बेपार हैं बिजनेस हैं तुम्हारे पास कुछ नहीं है तुम गरीब हो हम धनी हैं इत्यादी तो ऐसा ब्यक्ति रोरब नाम के नरक में जाता है डिस्क्रिमिनेशन जो करता है ना छोटा बड़ा का जो भेर राब देखता है ऐसा ब्यक्ति रोरब नाम के नरक में जाता है जैसे चालनी होता है ना वो क्या बलते हैं आठा चालने की एक कीड़ा होता है जिसका नाम रोरू यह रोरू नाम का जो कीड़ा है हमारे सर में पर्वेश करता है उदर से और इधर से निकल जाता है इधर से क्या वालता है इधर से सर में पर्वेश करता है और उदर से निकल जाता है यह रोरू नाम का जो कीड़ा है सर में पर्वेश भी करता है और बाहर भी आता है तो जो चलनी जैसा छेद कर देता है, छोटे-छोटे छेद करता है सरीर में, उसका नाम है रोरब नरक्ख, तो तकलिब होती हैं मरने से ज्यादा, पर उस आदमे की मोत नहीं होती, मरता नहीं है, किड़े लोग बाहर अंदर करकर के उसको परते पूरा सरी में छेद करके उसका परेशान करते हैं, लेकिन बला वो आदमे मरता ही नहीं है, और रोरब नरक्ख में, शिर्व उसको तकलिबी होता रता है, और जो ब्यक्ति शरीर को रार बना के बना के जीवों को मार करके खा जाता है, जो ब्यक्ति अहर बना के जीवों को मार करके अहर बना के जीवों को खा जाता है, वो ब्यक्ति कुम्बी पाक नरक्ख में जाता है, खुम्बी पाक क्या होता है जी, बहुत बड़ा बड़ा कड़ाई वहाँ पे होता है, उस कड़ाई में दस हजार मन सर्षों का तेल होता है, और जिस ब्यक्ति ने मास खाएं, मास खाने वाले मास खाने वाले लोग ब्यक्ति को ऐसे लोगों को ऐसे ब्यक्तियों को यमराज के दुद्ध पकड़ कर उस गरम तेल की कड़ाई में डाल देते हैं, वो कुम्भी पाक नरक में, उसका पकड़ा, जैसे तुम लोग पकड़ा खाते हैं चिकन पकड़ा, तो तुम्हारा भी फ्ले ना पकड़ा बना देंगे, तुम्हारा जो नाम है उसी का पकड़ा बना देंगे, चिकन पकड़ा, या सास्त्री पकड़ा, जो भी सहा पकड़ बेगन पकोड़ा जो अलग अलग नाम जो बोलते हैं आजकल पता नहीं क्या-क्या नाम है तो जैसा खाओगे वह से भोगगे तो जिस तरीका से पकोड़ा बना आते हैं उसी तरीका से तुम्हारे भी पकोड़ा हो जाती है पकड़ा बना देते हैं और वो तेल में डालने के प्रफ प्रपनरा होते हैं। पकड़ा की तरह तमरे सरे फूल जाता है। हम पर मरोंगे नहीं। जोड जोड से चिलाते हैं। कि आप में यसा सब्ला कर हूं। कि अब नहीं करूंगा। जब सजाय मिलता है तब बोलेंगे कि महाराज आम यासा कभी नहीं करोंगे और रहरिं आद्मी तुमने पहले ऐसे क्यों नहीं दो जाता करने कि बाजुत भी तुमने कि इसके विशय में सोचा क्यों है पहले इस टॉप क्यों है क्यों वालन्टियर लिए अभी जब सजाय मिल रहा है अभी कास्ट मिल रहा है अब बोल रहा है कि मैं नहीं अब मैं छोड़ूंगा में अभी नहीं खाम मां या यही बात हुई ना अंग्रेज मी क्या क्याते है वह शार ग्रेफ्स है जब तक तुमको खाना है तब तक अंगर मिठी है बहुत स्वीट है बहुत आच्छी है और जब पेट भर गया खाना नहीं है तब बोलेंगे सब्सक्राइब पहले सोचते नहीं है पहले दवा के खाते हैं और उसके बाद जब परिणाम आ जाता है तब बोले हैं कि मैं इसा ने करूंगा अरे बाले आदमी जब तुम माता के गरवा में जब नो नो मैना से पला हुआ था और वहां अंदर पेट के अंदर जो विचरा तड़ रहा था दुहों से कस्टों से तब दोनों हाथ पेर जोड़के यह प्रार्थ ना किया था कि प्रभू मुझे विशम परस्तिती से बाहर निकाल दीजिए मैं आपको प्रामिस करता हूं मैं जैसे बाहर निकलूंगा मैं आपका ही भजन करूंगा यह बात तो भूल जाते हैं संसार में आने के बात और जब दुख कस्टों हो जाता है तब ही भागवान का इस्मरणा आता शूप में तो करता नहीं है कोई तो यहां पर यह इस्तिति है जीवन भर चिकन पकोड़ा खाओगे यह पकोड़ा खाओगे यह पकोड़ा खाओगे यह पकोड़ा खाओगे क्या बलता है वह दूसरा मचिली जैसा श्रीम पकोड़ा खाओगे और पताने दुनिया भर के क्या क्या पकोड़ा खाते हैं यह तो तो तुमको पकोड़ा बन नहीं पड़ेगा और इस परकार से प्राथना करते हैं चिला चिला करके रो रो के यमदूतों के साथ कि हमको छोड़ दो अभी हम ऐसा जीवान में कभी नहीं करेंगे पहले सोस्ते नहीं करने से पहले इसलिए किसी को भी तकलिप नहीं देना चाहिए श्रोयतम धर्मा सर्वस्वाम सुरुत्ता चैवा वदार्यतम आत्मान पर्दि गूलानी परेशामन समाचरे या धर्मा का सर्वस्वाम है कि जो बात हमें अपने लिए बुरी लगती है ना दूसरों के लिए भी बुरी लगता होगा इसलिए दूसरों के साथ ऐसा मत करो यदि तुमको कोई इंसल करने से तुमको पीड़ा मिलती है तो तुम दूसरों को भी इंसल मत करो क्योंकि तुमको तो पता है यदि तुमको मिलता है तो उसको भी तो कश्टो होता होगा दूसरों को दुख देने से तुमको आनंद मिलता है क्या तुमको क्या लगता है कि दूसरों को तुमने दूसरों को सताया दूसरों को परिशान किया दूसरों को टेंशन दिया अरे भोले यह आदमी, अगर दूसरों को अगर जब टेंशन देता है ना तुम, कि देने से पहले तुम स्वयम टेंशन में पड़े होते हैं, थोड़ा ध्यान देना, थोड़ा विचार कर लेना अपने जीवन में, जब किसी को कुछ परेशान करना होता है, तुम पहले से उस पक्का होने के बाद, लेकिन तुम तो पहले से ही टेंशन लेना शुरू करते हैं, इसलिए दूसरों को टेंशन देने से पहले, दूसरों को बुरा बोलने से पहले, बुरा कारने से पहले तुम अपने आपको ही समाल लो, और यह सोच हो कि यदि तुमको तकलिप होती है, यह तैयारी करने के लिए यदि कोई तुमको करता है तो तुमको दूसरे को भी ऐसे ही सोजन जाए उसको भी तकलित दिया मत करो चाहे तुम कौन सा पोजीशन में क्यों नहीं हो सत्ता में क्यों नों हो ज्यादा से ज्यादा लोग जो बड़े लोग होते हैं जो सत्ता में होते हैं जो कुर्जी में होते हैं ऐसे लोगे ज्यादा परेशन करते हैं ज्यादा जो पैसा वाले होते हैं ऐसे लोगे गरीबी लोग को इनोशन बैक्तियों को ज्यादा सताने का आ तुमसे भी बड़ा तो है न कोई दूसरा तुमसे उपर भी तो कोई बड़ा आदमी है हर बड़ा आदमी अगर छोटे आदमी को इस तरह का से सताएगे तो संसार तो नरक बन जाएगा इसलिए कमी कम जोड़ी ब्यक्तियों को कभी सताया मत करो बाल कि उसको सायता करो उसकी कमी कम जोड़ी में सायता करो और उसको अपलिफ्ट करो उसको सायता करके उसको भी जहां तक तुम चाहते हैं वहां तक लाने की चेस्टा करो अद्वेंटेज लेने का कोशिश मत करो अपने मन माना करने बैड़ जाते हैं और विचरे जो कमजोड़ी हैं विचरा वो लोग को विवस हो जाते हैं और रो रो के अंदर से रोते हैं अपना दोस्तों को बताते हैं दोस्तों के पास आके रोते हैं लेकिन करते क्या इस आख्षा से करते हैं कि साहथ उनको कुछ साहता मिले पर विचरा वो लोग भी क्या करते हैं कि सब्ता में जो बैठा है सब कंट्रोल करके बैठा हुआ है वो सोस्ता है सारा संसार का मालिक वही है वो सोस्ता है अपने आपको भगवान हो गिया है ऐसा मत करो येदि करोगे तो भोगना तो पड़ेगा तुमको येदि ऐसे करोगे तो तुमको भोगना पड़ेगा प्रश्न यही यह आज यह कल लेकिन भोगना तो पड़ेगा तो राजा प्रेक्षित ने बीज में ही प्रश्न कर दिया महाराज माफ करना एक प्रश्ना करना था मुझे मान लिजिए कुछ ऐसा कर्मा है जो अंजाने में हमेशा अंजाने में हमसे हो जाता है अब हम लोग सुबे रे घार में जाड़ू लगाते हैं तो कितने चीटी मर जाती है मरना तो नहीं चाहिए पर देखो जीब तो मर जाते हैं और मर तो गए न हम लोग जब सास लेते हैं कितने जन्तु दिखते नहीं है और सास में डोलते रहते हैं और जब हम सास लेते हैं तो कितने जन्तु मर जाते हैं जब हल जोते हैं कितने जीब मर जाते हैं तो मरते होंगे जब क्या बहते हैं भोजन जब भोजन बनाते हैं तो कितने जीब लकड़ी में मर जाते हैं हम चाहते हैं तो हम चाहते हैं तो ब्रेक्टी जो नहीं मारना चाहिए चाहते हैं नहीं मारना चाहते हैं पर क्या करें मर जाते हैं मर गया तो इस परकार से प्रस्न करते हैं तो देखिए पांच परकार के अशुप कर्मा रोज हर ग्रेष्ट ब्यक्ति से होता है द्यान से सुनना पांच परकार के जो अशुप कर्मा हैं रोज ग्रेष्ट ब्यक्ति से होता है इनके अशुप के निवरित्ति के लिए हमें पांच यग्या रोज करना चाहिए जो हमारा जीवन में परते एक दिन पांच परकार के जो अशुप कर्मा करते हैं उसके निवरित्ति के लिए हमें पांच यग्या रोज करना चाहिए तो बोले क्या कौन-कौन से हैं घर में जब रोटी बनाते हो तो सबसे पहले गव माता के लिए निकालो उसको बोलते हैं गव ग्रास गर में भोजन जब बनाते हो तो उसको घीच नी मिला के अगनी में डाल दो कुछ छोटा टुक ना कुछ कुछ टुक टुक डा लिटल क्वांटिटी में ज्यादा तो डेल डाल नहीं चकता यहां विश्चस करके विदेशों में तो कि अगनी एलक्ट्रानिक से ग्यास से जलती है विख्षों के जड़ों में जो चीटियां होते हैं पचास ग्राम सव ग्राम आटा या कितना हो सकता है पेड के नीचे थोड़ा आटा चीटियों के लिए डाल दो आटे के कुछ गोलियां बना करके सरवर में डाल दो लोग डालते हैं ना सरवर में तलाब में ताकि मच्छीली लोग खाया हैं मच्छीली लोग के लिए डाल देते हैं पचास गराम या सो गराम अपने उपर छट पे पक्षियों को डाल दो या अपने गाड़ेन में पक्षियों को डाल दो तो एक छट नहीं है तो गर में कोई अथिती आ जावें तो उसका सत्कार करो अन्न दे दो बिखारी को भी कभी जुठा अन्न देना मना है बिखारी भी अगर आपने घर में आ गिया तो बचा हुआ अन्न जूल क्या में तो जुठा अन्न ऐसा नहीं देना चाहिए उसको भी पवित्र अन्न देना चाहिए अंजाने में की हुए जो पापों से छुटकारा पाने के लिए हमें 5-1 रोज ये जो हमने सुना ये 5-1 रोज खारना चाहिए तब ही आप अपने के पापों से बस सकते हैं हें हाज कल तो क्या हुआया अध्कॉ कर तकंगि कर लिए भिआ माता को खाना बना आपने अपने अपना खुद खोनए से पहले खिलाने का कर रहा है तो उसको मंदिर में आने से ही क्या बलते हैं मना कर देते हैं कोट केस लगा देते हैं आजकल तो ऐसी विशम प्रस्तिती हो गई लोगों का बुद्धी ब्रश्ट होते जा रहा है उसके अलावा भी अनेक उपाय हो सकते हैं और हे भी लेकिन ये उपाय सुचने के बज़ा है सीधा उनको मंदिर आने से ही मना कर देते हैं इनकार कर देते हैं क्यों? यूँकि इसका पाप ही है, कि यह गोव माता रच्छक है, यह गोव माता का सेवा करता है, यह कराना चाहता है, यह करवाता है. राम, राम, राम. कैसी बुद्धी हो गए लोगों की? अभी गोव माता को गोव ग्रास देने की तो बात ही दूर बोजन कराने की तो बात ही दूर अगर कोई करता है तो उससे भी इतना चीड़ी आते हैं तो बड़ा पोलिटिक शुरू हो जाता है उसी के साथ और दूसरी जब घर में खाना बनाती हो तो उसको अगनी में डाल दो कुछ छोटा पॉंटिटी अब यह भी देखिए ऐसा बना दिया कि अगनी में डाल नहीं सकता है डालो गया तो धुहाँ हो जाएगा धुहाँ हो जाएगा तो आलाम बज़ेगा यह देखिए यह मोडन टेकनलोजी है या पता नहीं क्या है क्या बोलोगा इसको धर्मकर्मकरने से हर चीज में अप्स्टिकल्स हैं बादक हैं ऐसे बादक चीजे इसको रिलीज क्या बलते हैं का डिवलोप्मेंट नहीं बलते हैं इसको तो विक्रिती बलते हैं कि इसको शुक्रिती नहीं बलते हैं बिक्रिती बलते हैं तो अगनी में डालने का तो प्रस्ण नहीं होता है करते भी नहीं हो लोग कब यृई कब आप ज्यादा बनने के वज़ित से बर्तन से अगर अपने आप नीचे गरिया तो दूश्य भात है नहीं चीटियों के लिए घरम पचाश सो घरम आटा रोज डालने के लिए यह भी कौन करता है कि अब शीटी आती है और करके क्या करती है टिकेट दे देती है कि तुम अन्ना अन्ना को क्यों फेक रहे हो बार कि यह एसोसेशन का नियम है है atalum association का कानून है तुम खाना बार नहीं ठेक सकते हो चीड़ीयों को खिला नहींогод कुपकृति यह भी यह भी संईच की अगर कंग्र इंडम हिए हमेसा हर समस्य के समधान होता है अगर कोई चाहता है न तो कर सकता है जहां लोग देखते हैं और जाकर बैक याड में जाकर डालो कोई ऐसे जगा ढूंड़ो जहां पर कोई कुछ नहीं बोलता है उसमें जाकर डालो जालना है तो मन है तो बहुत सारे होजिशन सब्सक्राया कि और मख्षिलियों को कि मख्षिलिक खा सकते हैं हाँ और इसको बीद रलसा भॉक्स राकते हैं जां अंदर मचिदी वते हैं तो अब खिला सकते मचिदी को और गाया कि जो पांस नम्मार था अथितियों का सद्कार करना इसा नहीं है कि कोई गेस्ट आ गिया तो तुम दरवाजा बन कर दिया कोई आ रहा है जल्दी-जल्दी बन कर देंगे ता कि उसको लगएगा कि घार म में और जो सुत्रु भाब रागता वह व्यक्ति क्या करता है फलना आए k उसमें नजर राखो प्या करता है कि देर जाता किसे साथ की बोलता है कितना दर तक बोलता है कि iba जब तद यह नहीं जाएगा तब तक और यह वह चैन से रहेंगे नहीं उनका मन में 1000 चीज खेला था मलों महीं हां आरे कि उससे भी यह गार में शुत्रु भी आया तो उसको सथ्कार करना चाहिए इस तरीका से सथ्कार करो जाकि सथ्पूंता का जो भाव उसके पास है शुन मीट जाए अनुको शुत्रु ही नहीं तुमको लगता है वह सथ्पूंत है इसल आप मानो कि तुम्हारे जीवान में सारे के सारे ये पांचों चीज जो असुब हैं ये निप्रिति तुम्हारा कभी ये असुब जो कारे होता हैं पांच कारे दिन में ये तुम्हारा कभी भी निप्रिति होने वाला नहीं है कि यह पांचों यग्य तुम करते नहीं हो और तुमको शुख भी नहीं मिलेगा तुम चाहे दिखावट के लिए बार से लोगों के सामने थोड़ा सा मुश्कान करके चलो पर अंदर से तुम्हें सांती नहीं है और सांती मिलने वाला भी नहीं है कि एम कर देते हैं और यह बातकी है यह हम नहीं कह रहे है रहा है वागवत है वागवत हैं इसलिए करने से पहले सोच समज्च के करो 2 सोच सकती वे लेकिन करने के सोचने की समाए नहीं होती है लोग यह तो बीदेशों में उतना नहीं होता है लेकिन भारत में ज्याद़ा देते हैं डंडा मार कि भाग जा इस वाग में आने तक नहीं देते हैं गूशने का तो बाद ही गया गेट में टिकने तक नहीं देते हैं गेट तक है अगर बाई चांज से आई गिया दे दिया है किसी कारण से गूश गया तो जुठा शुठा कुछ बचा हुआ कुछ पुड़ा ना खाना दे करको इसे भगा देंगे सभी लोग ऐसे नहीं हैं कही लोग ऐसे हैं जो हमने खुद देखा है तो ऐसा भिख्यारियों के साथ भी नहीं करना चाहिए तो इस परकार से जो ब्यक्ति है ये स्वी पांचों नियमों का ये पांचों यग्य का रोज करता है तो उसके जीवन के जो दिन में जो पांच अशुप कारे जो हो जाते हैं अशुप काम हो जाते हैं ये सब अपने अपनाश्ट हो जाते हैं इस इन पांचों पापों से मुक्त हो जाते हैं और जब ब्यक्ति पांचों जब पाप सभी पापों से मुक्त हो जाते हैं तभी उसका परगति हो सकता है अन्य था अगर घार में कुछ लगाओगे गार्डन म लेकिन सामने वीट कशक्टी ज्यादा होता है पापका ज्यादा सक्ति होता है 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 और जब तक तक तुमMan या जर लगां प्रप्व लगां जो भी लगां चीजता होने नहीं हो जाते हैं क्योंकि इसी का यूग है कली यूग है इसलिए ऐसे चीजों में ध्यान देना चाहिए कि राजा कहते हैं कि हां मान लीजिए हमसे कोई बड़ा पापकर्मा बन गया और उसके बतले में हम नरक में जाना नहीं चाहते हैं कि नरक में जाना नहीं चाहते हैं तो हमें क्या करना चाहिए तुमसे पाप कर्म हो रहा है पाप हो गिया है और होता है अब वैसे जैसा हमने शुना कि दिन में पांस परकार के पाप तो हमसे जान के हो या अंजान के हो हमसे होता ही है अब इस लिए परिक्षित महाराज पूछते हैं कि यदि आम से गोर अप्राद हो गया है लेकिन आमको नरख जाना नहीं है और नरख जाने से बसना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए इसका कोई उपाय है इस परकास से शुक्देव जी महाराज को पूछते हैं बोले कर्मना कर्मनिर्हानू नहा नहात्यांति कैस्युतें आविद्ध्वा बदकाविद्ध्वा प्रयस्चित्वा विमर्षनम तो बताते हैं कि हमें प्रयस्चित करना चाहिए प्रयस्चित का मतलब होता है प्रस्चता अब तक जो पाप कर्मा हमने या हमसे बन गया उसके लिए कान पकड़ लीजिए सत्यनारण की कथा करवाई ये घर में और जीवान में दुबरा कभी नहीं करूंगा ऐसा कवा करके भवान के सामने माथी मागिए अगर ऐसा करेंगे ये प्रयस्चित हैं तो प्रयस्चित करने से बेक्ति को पाप कर्मा भोगना नहीं पड़ता आज तक किसी कारण वस जानके अंजानके या किसी स्वार्थ से या बिना स्वार्थ से अकर किसी के तकलिफ पहुचा आया है या किसी के बढ़काने से किसी के बढ़कावा में आ करके जो भी कारण है तो भगवान के सत्यनाम का पुजा लगाईए गार में ब्रामन को भोजन खिलाईए दान दक्षिना करिए मंदिरों में जाके प्रसाद वितरण करिए बहुत सारे उपाए हैं सत्संग करिए गार में किर्टन राखिए और भगवान से प्रार्थना करिए कि हमसे जो गलत कारे हुआ है जो पाप हुआ है अप्राद हुआ है हमें छेमा कर दिजिए और इस प्रकार से आगर अपना भूल को स्विकार करके भगवान से प्रातना करेंगे और दूबरा नहीं करेंगे तो इसका प्रयास्चित हो सकता है तो प्रयास्चित करने से ब्यक्ति को पाप कार्मा भोगना नहीं पड़ता है और देखो प्रयास्चित कई परकार के होते हैं प्रयास्चित कई परकार के होते हैं तपसा ब्रह्मचारेन समेनाच धमेनच प्रयास्चितानी पापानम कुई तपस्य के द्वारा प्रयाश्चित होता है कोई भ्रमचार्य से प्रयाश्चित करता है तो कोई यम नियम आदी से प्रयाश्चित करते है तो दुनिया के समस्ता प्रैस्चितों में सबसे उचा प्रैस्चित हैं क्या मेरे गोविन्द का भाजन घारों में भाजन किर्टन करना किर्टन रखना हम जानते हैं कई व्यक्ति लोग हर साल में कम से कम साल में एक बार तो घार में किर्टन रखते ही हैं भाजन किर्टन रख और कोई लोग तो सब्से नारण की कथा मैना में एक बार हर पूर में आके दिन रखते हैं तो काफी लोगों को हम जानते हैं ऐसा तो सबसे स्रेश्ट और सबसे उत्तम भजन कृत्तन गार में रखता है यदी तो वो सबसे स्रेष्ट है प्रहस्चीते और बजन कितन करने के बाद बड़ीया से परसाद खिला निगा हो सके तो यह रेश्टरॉन का खाना लेके आके मत खिला हो कि रेश्टरॉन का खाना असुब होता है वहां भावना गलत भावना से बनाया होता है लोगों का भावना गलत होता है भगवान का प्रसाद नहीं होता है भगवान को चड़ाया नहीं जाता है लोशन प्याज इत्यादी जो तामसिक पदार्थ लोग का प्रयोजन होता है इसलिए हो सकता है तो गर में खाना बनाव न पुद्ध मंद से खाना बना करके भगवान को प्रसाथ अरपन करो चड़ावाओ और उसके बाद भजनकृतन करवाओ भक्तों के द्वारा सभी इस्टमित्रों को बंदू-बंदावां को बुला करके भजनकृतन में भाग लो अंततर सब को प्रसाथ दो अपने छ्जामता के शाब से सभी को दक्षिणा दो यादी सभी को नहीं दे सकती हो तो रभग उलॉपिया दो 50 पइसे हैं जो भी तुम्हारे योग्यता एफट कर सकता है उतना करो लेकिन दो इस परकार से तुम्हारा बजन कृतन दान दक्षणा इत्यादी जो भी है पूर्ण हो सकता है अन्य था तुम्हारा दिखावाट के लिए जो करते हो तो वह पूर्ण नहीं होता है तुम खिलाओगे बढ़िया से खाना लेके आया रेश्टरौन से बजन पूर्ण ता भी नहीं होई तो ये प्रयाश्यत नहीं हो सकता है तो उसके बाद केचेत के बलाया भक्त्या बासुदेव परायना आदम धुनवंते कास्नेना निहारं एव भस्करा दुनिया के सबसे बड़ा जो प्रयाशित है गोविंदा का कितन ये समस्त पापों को नश्ट कर देता है यानि की करता है सिस्टास्ट कम्में चेतने मापरू के आते हैं चेतो दारपण मार्जनं भव महादवाग्नि निर्वादपणं श्रेय कैरव चंद्रिक वितरणं विध्या बद जीवनं आनंदं बुधि भर्धनं पर्धि बदं पून मिर्थ स्वाधनं सरबात मस्नपनं बरम विजयते स्रीक्रिष्न संकिर्तन जो है कि जनम जनम का जो पाप का जो क्या बलते हैं पायल बनकी बैठा है पाप जो पायलिंग बनके बैठा है गठरा बनके बैठा है तो छाड़ बड़ में प्रभु का नाम करने से किर्टन करने से परम बिजयते स्रिक्रष्ण संकिर्थना संकिर्थन करने से यह सब के सब छाड़ बड़ में जलकर राह बन जाते हैं यह तो जनम जनम का बात कर रहे हैं यह सब छाड़ बड़ में रश्टा है शुलाव है और सबय मनकृष्ण पदार बिन्दयोर निवेशितम्तत गुनरागरेई रिहान शुकदेव जी कहते हैं मैं तो यहां तक कहता हूँ परिक्षित एक बार भी जिसने अपने मन को क्रिश्ण चरणों में लगाया एक भार भी जिसने गोविंद के नाम का किरतन किया वो यमराज के पूरी में सपने में भी कभी नहीं जा सकता है यानि कि सपने में भी यमराज पूरी वो कभी नहीं जाता तो कोई कारके तो देखो क्योंकि कन्यकुपजेत जाकस्चित धासी पतिया जा मिला नाम नानस्ट सदाचर द्यास्य संसर्ग दूशित एक पंडित जी थे और उन पंडित जी का नाम था अजा मिल ये कन्यकुपजे हैं ये जो कन्यकुपजे हैं ना ये कन्योज उसमें कन्यकुपजे गोत्र में पंडित जी परकट हुएं जिनका नाम था अजा मिल बहुत बड़े बहुती पड़े लिखे बहुती विद्धवां बहुती शिक्षित बेक्ती थे उनके पास एक पत्नी भी थी और एक सुन्दर पुत्र भी था हमारे मन में काम को परविश करने का दो रास्ते होते हैं हमारे मन में काम को जब परविश कराना होता है यह जो करते हैं तो दो रास्ते होते हैं एक होता है आख और दूसरा होता है काम आखों से हम गमदा निर्त्य देखेंगे तो मान में क्या होता है काम परविष्ट होगा और कानों से गंदी गीत सुनेंगे तो भी मान में काम परविष्ट होगा इसलिए मान को इसलिए मान को जिसे बस में करना है वो आख और कान पर काबू राखें, मन बस में हो सकता है, एक बात कहता हूँ, एक बात बताता हूँ आपको, देखिए, ये जो क्या होते हैं, पड़े लेखे लोग होते हैं, ये लोग गलती भी करते हैं, तो क्या बलते हैं, अबबल दर्जा की गलती करते हैं, छोटे मटे गलती नहीं करते हैं लोग, फिर छोटा मोटा लिफाफास से फिर काम नहीं चलता हूँ उनको, फिर तो पूरा शुटकेसी जाता है उनके साथ, बोले जैसरी किष्णा, गलती भी बड़ा करते हैं, और शुटकेस भी बड़ा है चाहिए उनको, उनके लिए शुटकेसी जाता है बड़ा बड़ा, तो देखिए जो अजामिल हैं, अजामिल भी बिद्वान हैं, पंडित हैं, पड़ा लिखा हैं, और पुजा पार्ट भी करता है, एक दिन पुजा पुजा करके लोट रहा था, तो ऐसा लिखा है, कि दास्य संसर्ग, दास्य संसर्ग दूशी तर, आजामिल रास्ते पे किसी बेश्चे को पुरुष के साथ संसर्ग करते हुए देखा, बस, और इसके मन में काम प्रवेश कर लिया, उस सुन्दर बिश्चे ने ये बिश्चे के पास जा करके कहता है, देवी, चलो ना हमारे घार, मेरे पास बहुत, मेरे पास बहुत ही आच्छा, क्या बलते हैं घार हैं बंगला बहुत ही अच्छी गाड़ी है मर्सेडीज गाड़ी पता ने BMW क्या क्या बोलते हैं आशकर हैं अच्छा गाड़ी यह कंडिशनिंग वाली बहुत बड़ा मेरा इश्वरे है मेरे पास बहुत ही अश्वरे हैं तो इस पर क्या से बते हैं अरे उसको तो पैसा ही चाहिए बैसे को क्या चाहिए उससे मतलब क्या लें देना है उनको तो पैसा चाहिए तो बास बैसे आ गई जब तुमने बोला तुम्हारे पास सब कुछ तो बैस्ट आ गई तुम्हारे पास और आई जाएगी तो इस परकार से अजा मिलने लेकर के आ गया और घर में आया घर में आते ही बोली ये कौन है उसने पूछा क्योंकि घर में तो उसकी बीबी और बच्चा था एक तो आजा मिलने का ये मेरी धार्मपत्नी है तो जब बैस्ट को बताया कि ये मेरी धार्मपत्नी है तो बैस्ट ने बहला देखो पत्नी भत्नी आम कुछ नहीं जानते हैं यदि ये रहेगी ये इस घार में रहेगी तो मैं नहीं रहूँगी या तो इसको रखो या मेरे को रखो बस बिचरा फस गया उस बैसे की गोरी चमडे में ऐसा मन फस गया उसका उस पागल का अपनी धर्वापत्नी को छोड़ दिया बिचरी पड़ी लिखी थी धर्वापत्नी क्या करती है अपने बच्चे को गोद में ले करके चली गए माई के अब संस्कार तो इसमें थोड़ी भजन करने के सुवेरे संस्कार तो थे पहले से थोड़ा सुवेरे भजन साजन किर्दन करता था तो सुवेरे जब हो संद्य बंदन परने बैठा तो भैस्चे क्या किया है डाट करके बोली क्यों माला बाला ले करके बैठ जाती हो ज्यादा धन कमाने के लिए धन कमाना नहीं है क्या है जाओ ज्यादा धन कमा के लाओ जॉब में जाओ जॉब बब नहीं करना है काम नहीं करनी है पैसे नहीं कमाना है पैसे नहीं चाहिए घर चलाना नहीं है तो पता नहीं क्या-क्या उन्होंने ऐसा फुग दिया कानों में विचरे को तो जो बजन करता था विचरा बजन करने में रोक दिया बेश्चेने दन कमा के लाओ भाईया ज्यादा धन्तों चोरी करने से ही मिलेगा डाका डालने से ही मिलेगा अजा मिलके विचारों में विचार को उस बिश्यने बदल दिया अजा मिलके विचारों में आए आमूल परिवर्तन कर दिया और देखो एक बार गलती जब कर दें और उसको मसला नहीं है क्या बते हैं उसको समाला नहीं जाएं तो करती जाती हैं गलती इसलिए अगर बेक्ती को सब्सक्राइब में पहचान करके अपना गलती पहचान करके उसको समालना चाहिए प्रहस्चित कारना चाहिए नहीं तो बेखती लोग क्या समाजते हैं। मैंने एक बार गलती करें लिया। में अब शुरू करते हुं और कई हमने उधारन देखें कई लोगों को आने देखा है। बिसेस करके औरत आपकर किसी के साझसब समयाःती हैं और बस एक जु पकड़ा जाता है तो अभी अमरा smaller उहने हो एस होग यहया हमने तो import कर दिया हमारे ऐजित तो लुढ गए अब क्या है आप क्या रखाई किया है तो बास वो लोग और ऐसे कामों में लग जाते हैं फिर जीवन बार उनका जीवन नरग बन जाता है ऐसा कभी नहीं करना जाए गलती अगर गलती हो गया तो गलती को तुरंती पैचानो और सुधार लो और आगे गलती मत करो लेकिन यहां पर सुधारने के लिए और चांश ही नहीं था कर और इस फाइधा का भलती बहते जाता है है अप अपन है कुछ है कि इस परकार से एक उसका गलती बरता है जाता है पापका करते हना ए आगह आगो तो संपत्य खमाने के चक्कर में उसने सबसे पहले क्या किया है जेव कतरने लगा, पकेट मार करना सुरू कर दिया है, पिर चोरी करना सुरू कर दिया फिर बड़ी बड़ी चोरियां करना शुरू कर दिया करने लगा और फिर मौन तो बड़ा बड़ा बड़ता ही गिया तो बड़ी बड़ी चोरियां करना शुरू कर दिया फिर डांका डालने लगा फिर उसने पूरा गेंग बना लिया इस परकार से उसका नाम इतना प्रशिद्ध हो गिया डाकू अजामिल हो गिया अजामिल से डाकू अजामिल जैसे हमारे भारत में गाउं गाउं में अलग अलग लोग हम नाम बोलना नहीं चाहते हैं लेकिन अलग अलग नाम से गाउं वाले के हर बच्चे भी जानते हैं कि प्रिंदावन में तो एसे आम लोग छोटे थे बहुत बड़े बड़े गुंडी लोग होते थे आमको तो अभी भी मालुम होए यह तो आच्छी बात ही कि वागवान की किरपा से उन में से कोई डांकू लोग का सरकार ने राम नाम सत्य कर दिया दिल्ली से स्पेशल लग ट्रूप्स को बेच करके लेकिन ऐसे अभी भी बहुत हैं तो जो भी है तो इस परकार से हर ब्यक्तिक गाव में सबको पता चल जाता है तो उसका नाम बहुत हैमेश होगी है डांकू अजामिल हो गया भी अब तो महाराज अजामिल काली पट्टी बातकर जैसे बजार में होने निकलता एक मिनिट में पूरा बजार क्या होता है बंद हो जाता है छोटे बच्चे भी डरते यावन भी डरते भृद्ध भी डरते साब लोग के मन में भैव है डापत हो गया भैवत पन्न हो गया यदि छोटा सा बच्चा यदि दूद पी रहा है पीते पीते मा के गोद में पीना बंद कर दिया है और मा बोलती है कि दूद जल्दी जल्दी पीलो नहीं तो आजा मिल आ जाएगा बाप रहे भाप एक सास में पूरा लोटा यानि कि पूरा कटोरा खतम कर देगा बच्चा भी इस परकार से बच्चे तक को सब को भैवीत हो गया अजामिल कर नाम सुनते ही और सुबरे उठकर लोग यही प्रासना करते हैं कि है भगवान आज दिल में हमें अजा में ना दिखाई दे इस पर इसको सुधारे कौन इस पापी के जिवन में परिवर्तन लावे कौन इसको बदले कौन यह बड़ी भारी समस्या है यह तो बड़ा चिंता का विशाय भी है देखो भागवत में लिखा है दुष्रों को डराता है उसको भी डरना पड़ता है जो दुष्रों को साथ आता है उसको भी सता जाता है किसी ने किसी के द्वारा जो कर्म जैसा करते है न वह रिटन आता ही उसको भी जिसके साथ तुम आच्छा करोगे तुमें भी आच्छा परिणाम मिलेगा और यह ति तुम किसी के साथ बुराई करते है तो तुमको भी कोई दुसरा बुराई करेगा करके ही छोड़ेगा तुम इससे छुट नहीं प दराता है, दुसरों को तकलिप देता है, परिशान करता है, उसको भी डरना पड़ता है, उसको भी परिशान होना पड़ता है, उसको भी भुगना पड़ता है यह चीजे जो दुसरों को कराते हैं, और जो कभी डरता नहीं है, उसको कभी डरना भी नहीं पड़ता है, यह जो को चेंज से निश्व पाते हैं उन्हें डर लगता है कि पुलिस की कौन सी घोली चाती चिर करके निकल जाएं ऐसा भय उनके मन में रहता है क्योंकि वो दुनियों को डराते हैं दुनिया के लोगों को डराते हैं तो उनको तो डर नहीं पड़ता है जब दुसरों को डब ड़ाती हो तो दुसरों को सता आती हो तो तुमको भी डर ना पड़ेगा तो अब आजामिल के जीवन में परिवर्तन कोन लावे हमारे उत्तर परदेश में दो बड़े अद्भूत धाम हैं बड़ा भारिश औ भाग्या हमारा के रामकृष्णा दोनों हमारे परदेश में जनमे हैं तो उत्तर परदेश में जो धाम हैं दो धाम जो हैं वो कोन हैं उत्तर परदेश में परता है राम भगवान यह परते हैं हमारे श्वभाग के राम कृष्णा दोनां का अवातार अमारे परदेश में हैं ओगा आध्या में रामचंद्र और गोकुल में यानी के ब्रंदावन मतुरा में मेरे गोबिन्द इसलिए आध्या और ब्रंदावन के संत में आपसमें बड़ा प्रेम होता है ब्रणावन के संत अवद में जाते हैं अवद के ब्रणावन आते हैं पहले पहले लोग तो पैदल चलते थे पहले संत लोग गाड़ी बाड़ी में नहीं बेड़ते थे 10-20 संतों की जमात चल रही हैं मंजिरा आत में लगाएं मिर्दना आत में लगी कितन करते करते जा रहे हैं जहां रात हो गई उसी गाउं में रुके और सुबेरे होते ही यात्रा शुरू हो गिया यही संतों का रूपे एक भक्त शिताराम का जण्डा लेकर आगे चल रहा है ब्यानर बलते हैं आज कर रहे हैं कनक बिहारी की जहांके सास में लेकर चल रहा है जोले में और पिछे पिछे वो 20-25 संत अपना किर्टन करके चल रहे हैं कहां जा रहे हैं बोले बिर्णावन बिर्णावन की यात्रा निकल रही है या आध्या की यात्रा निकल रही है आध्या से बिर्णावन जा रहे हैं तो बीच में इस परकार से जब आध्या से बिर्णावन जब जाते हैं तो बीच में आजाय मिलका गाउं पड़ता है गोले जए स्री कृष्ण मात्मा लोग बड़ी मस्ति से कृदन करते करते जा रहे थे तो आप लोग भी मेरे साथ में थोड़ा किर्टन करिये एस संतो लोग बड़ी ध्यान से मस्ति से किर्टन करते करते जा रहे हैं तो हम लोग भी संतो के साथ साथ में थोड़ा राम धुन गाएंगे आप लोग भी गा सकते हैं तो थोड़ा रामदून गाएंगे और मौन को थोड़ा पवित्र करेंगे फिर इसी भावना से हम भी संतों के साथ साथ बिंदावान को चले जाएंगे बिंदावान के बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे बोले जाए सर्कृष्णा जाएंगे बढ़े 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 प्रुपकिला रुपकिला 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 झालारी कौन आपनाड ची प्लाद सिंदा लुटी मत कुन आप कुन आपन कि कर यहिवाओ टमान आपन आप deposit handbraina झीरा ओक लेड़ कि लुटी आपまぁं आपनाय दियारं के लाग, दियारं के लाग, दियारं के लाग, रदेख रिया जन्मा तरफ दलताः, यह वी नन्मा फटोद *** ज तर में बौनां जिए भावं किया ज दलताः, यह वी जा जन्मा पुरस्छताः, अटें जन्मा पॉस्छताः, जिद ऴुरस जड количество*** खारो चीन जना औि तनों सब्सक्तु फित्षान θα संदुलकर शार थो सित्षान करेक्षान इसमत्यम्स कत्र गें तर बारे कैने स्वात्स कुछлекन शनलडे कि अधर 12 शखेंम कौके अधर यंद्रक्र ज earth आधे हैं वामने चाहते हैं एशाओ सेथिंठी ऊसजी आपिष्णान को तकर अद्रीदध सकत्त मोरी आपिश्ञी और शक्र Configuration को उक्रीooo ये जए चburgुणि पें आपिश्ञान को तें आपिश्ना ये जड़ भेन। आप रूना मुण गस लो. प्रिश्न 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 प्रिश प्रिश्ट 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 प् हुआ शुर्यों बोली श्रीपाइब श्राइब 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 क्रिशनलाल कीजे